आज के वीडियो में मैं आपको 438 के factors निकालना सिखाऊंगा factors निकालने के लिए आपको चेक करना पड़ेगा कि 438 किस तंख्या से डिवाइड होगा और कितने बार में डिवाइड होगा दोनों ही 438 के factors होएंगे तो सबसे पहले मैं 1 से चेक कर लेता हूँ 1 से 438 टाइम में ही जाएगा तो जिससे डिवाइड किया जितने बार में डिवाइड होगा दोनों ही 438 के factors है इसके इलावा ये 2 से भी डिवाइड हो सकता है 438 कितने टाइम में 219 टाइम में है तो जिससे डिवाइड होगा जितने बार में डिवाइड होगा दोनों ही 438 के फेक्टर्स हुए इसके इलाबा ये 3 से भी डिवाइड होगा 146 टाइम में तो 3 एंड 146 भी 438 के फेक्टर्स हुए इसके इलाबा ये 6 से भी डिवाइड होगा 438 कितने टाइम में 73 टाइम में ओके तो 6 एंड 73 भी 438 के फेक्टर्स हुए इस तरह से 438 के total factors कितने हुए 1,2,3,4,5,6,7,8 total factors आपको 8 मिले 438 के लिए और अगर आपको 438 के factors की वीडियो अच्छे से समझ में आई हो तो please मेरे चैनल को like and subscribe करना ना भूले